दोस्तो आ गई वो गड़ी आज है इंडिया और नियूजिलेंड के बीच पहला सेमी फाइनल बैटिंग या बॉलिंग सेमी फाइनल में किसका चलेगा आखिर सिक्का चाने कैसे होगी वान खेड़े की ये पिच भारत और नियूजिलेंड की टीम ICC बंडे विशकब 2023 के सेमी फाइनल के लिए बिढ़ने के लिए अब पूरी तरह से तयार है दोनों टीमों के बीच ये मुकावला मुंबई के वान खेड़े स्टीडियम में खेला जाएगा विशकब में लगाता दूसरी बार दोनों टीम सेमी फाइनल के लिए एक दूसरे से टकरा रही है पिछली बार भारत और नियूजिलेंड 2019 विशकब के सेमी फाइनल में टकराई थी विशकब 2023 में भारते के टीम विजह रत पर सवार है टीम इंडिया ने लीग स्टेज में अपने सभी नौ मुकाबले जीत कर सेमी फाइनल में जगा बनाई है वहीं दूसरी तरफ नियूजिलेंड की टीम ने टूर्णामेंड में शुरुआ तो तमदार की थी लेकिन उसके बाद वो अपने ले से बटक गई और जैसे तैसे उन्होंने सेमी फाइनल में अपनी जगा बनाई ऐसे में आईए जानते हैं कैसी होगी भारत और नियूजिलेंड के बीच मुकाबले के लिए वान खेड़े की ये पिच मुमबई के वान खेड़े स्टेडिम के पिच बल्ले बाजी के लिए मानी जाती है बैटिंग ट्रेंडली होने के कारण इस मैदान पर खूक चौके और छक्के लगते हैं पिच पर उच्छाल होने की वज़े से गेंद साही तरीके से बैट पर आती है मई गेंदबाजी में कुछ खास मदद नहीं मिलती इसके अलावा रही सही कसर मैदान का अकार पूरा कर देता है लाल मिट्टी की इस पिच पर स्पिनरों को जरूर मदद मिलती है मई शुरुआत में नई गेंद से तेज गेंदबाजों को भी लाब मिलता है इस मैदान के आकड़ की बात करें तो यहां कुल 32 वंडे मुकाबले खेले गए हैं जिसमें 17 पहले बैटिंग और 15 दूसरी बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है ऐसे में टॉज यतने वाली टीम का फैसला निश्च रूप से पहले बैटिंग हो सकता है पहली बार कप वंडे में औसद स्कोर यहां पे 243 तो दूसरी बारी का 201 है अब तक वर्ल्ड कप के मुंबई के तीन मैच हुए हैं और तीनों ही हाई स्कोरिंग मुकाबले रहे हैं टीम इंडिया यहां पर आकरी मैच शिलंग का खिलने उतरी थी इस मुकाबले में भारत ने पहले बैटिंग करते हुए 357 रन बनाये थे महीं शिलंग काई टीम सिर्फ 55 रन पर ही सिमट गई थी ऐसे में भारत और न्यूजिलेंड के बीच खेला जाने वाला पहला सैमी फाइला मुकाबला काफी रोमान्चक होने की उमीद है लेकिन रोही शर्मा ने यहाँ तक कहा है प्रेस कॉनफरेंस में की टॉस कोई मैटर नहीं करता क्योंकि यहाँ पर पता है रोही शर्मा को अगर हम टॉस हार के पहले फिल्लिंग भी करते हैं या पर टॉस जीत के पहले बैटिंग जो भी हम करें लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि बानखेडे स्टेडियम में रोही शर्मा ने बहुत मैच खेले हैं और मुंबई इंडियन्स का ये होंग ग्राउंड भी है जहां पर मुंबई इंडियन्स प्रैक्टिस प्राउंड पर टॉस से कोई फर्क नहीं पड़ता कि टॉस हमारे फेवर में जाए या फिर नहीं जाए क्योंकि यहां पर हम अच्छा क्रिकेड़ी खेलते हैं और यह पिछ वैसा ही है कि हम इसे चेस करते हुए या फिर टार्गेट देते दोरों तरफ से हम इसे जीत सकते ह तो दोस्तों यह हमें बताता है कि बारती कफ्तान का जो कॉन्टे लेवल है बहुत ही हाई है और पॉजिटिव है जिससे यह पता चलता है कि हम कितना अच्छा क्रिकेड़ खेल रहे हैं तो आज की पता चल जाएगा कि कौन सी टीम फाइनल पहुसते हैं लेकिन दोस्तों आ